तो देखो इस question को एदे रख्या है दो statement दे रख्या है अब हमारी statement वन क्या बोल रही है कि if the current of a lamp increased by 20% the percentage increase in the illumination of the lamp is 40% ठीक है तो देखो current कितना अगर मैं heat का formula लिखू हूँ तो heat होता है आपका i square r t ठीक है i square r t ठीक है तो हमारा यहां से देखो किसी भी lamp का current change करने पर resistance तो same रहेगा ठीक है अगर हम उसका temperature constant मान रहे हैं और अगर हम time भी same माल लें तो आपका जो heat produce हो जाएगा किसी lamp के across वो proportional हो जाएगा आपका i square के ठीक है तो initially जो heat produce होगा वो कितना हो जाएगा h1 वो हो जाएगा आपका proportional to i1 square ठीक है i1 square तो हमने क्या किया हमने current को कितना बढ़ा है 20% बढ़ा दिया तो initial current कितना था initial current वो आपका है i1 ठीक है final current कितना हो जाएगा हमने बढ़ा है कितना i1 plus 20% of i1 हमने बढ़ा दिया i1 ठीक है यह 1 होगा तो यह आपका आ जाएगा 1.2 i1 तो यह आपका final current हो जाएगा ठीक है तो हमारा जो h2 आ जाएगा वो आ जाएगा proportional to 1.2 i1 का square ठीक है अब हम क्या काम करेंगे दोनों को divide करेंगे तो h1 by h2 is equal to वो आपका हो जाएगा h1 by h2 आपका equal हो जाएगा i1 by 1.2 i1 का whole square तो जो हमारा जो h2 हो जाएगा वो हो जाएगा 1.44 time of h1 ठीक है h2 हो गया तो हमें percentage rising बताना है वो कितना हो जाएगा तो percentage rise निकालने लिए क्या काम करेंगे तो आपका हो जाएगा वो तो percent change in heat वो आपका हो जाएगा h2 minus h1 divided by h1 into 100 ठीक है तो h2 कितना है 1.44 minus h1 यह आपका क्या जाएगा h1 हो जाएगा divided by h1 into 100 जो इसको solve करोगे तो यह आपका जाएगा 44 percent तो अब देखो option में क्या गिवा है 40 percent change है जब कि कितना percentage change है वो है 44 percent तो इस statement क्या हो जाएगी false हो जाएगी अब देखो statement 2 पर आजाते है statement 2 हमारा कह रहा है कि illumination of the lamp is directly proportional to the square of the current to the lamp जो कि correct है हमारा इसका correct option क्या हो जाएगा correct option हो जाएगा statement 1 is false and statement 2 is true तो इसका option D हो जाएगा correct हो जाएगा